Class ninth first terminal exam 2023 का दोस्तों Sanskrit का subjective क्वेश्चन आंसर लेके आ गए हैं। देख सकते हैं दोस्तों ओरिजिनल question paper है, इसका subjective का आंसर हम निकाल दिए हैं। बहुत लोग अब अब अपलोड किया है लेकिन ऑब्जेक्टिव किया है, subjective नहीं किया है दोस्तों। हम subjective question paper देखिए, subjective में क्या क्या आपसे पूछेगा। देखिए सबसे पहले आपको गद्यांश पूछेगा, जो कि इसी को पढ़ के उसी को पढ़ के उसका उत्तर देना है नीचे में, ठीक ना। यहाँ देखा लिखा हुआ है, उसी को पढ़ के, तो आप लोग पढ़ के तो कुछ ना कुछ उत्तर दे दीजिएगा। फिर दो गो गद्यांश रहेगा, एगो ओ एगो बो। बो नंबर में भी इसी को पढ़ना है आपको, पूरा पढ़ के उसके बाद उसके नीचे उत्तर देना है आपको, ठीक। उसके बाद देखिए दो नंबर से हम बनाए हैं दोस्तों, आंसर निकाले हैं। दो नंबर में कह रहा है आपका निम्नलिखित में किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दे, इनमें से किसी दो दो प्रश्न का उत्तर देना है। तो मैंने दोस्तों तीन नंबर वाला सवाल को हल किया है। अपने विद्यालय में आयोजित Sanskrit दिवस समारोह का वर्णन करते हुए पिताजी के पास एक पत्र लिखने के लिए बताया है। चलिए हम दिखा देते हैं, ठीक ना। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, दिखा रहे हैं आपको, वीडियो को पूरा देखिएगा ध्यान से, ठीक ना। देखिए दो नंबर का तीसरा का हम Sanskrit में पत्र आ, लिखने के लिए बता दिए हैं। जैसे पहले लिखना है पूजनीय पात्रीय पात्रीय पदा, उसके बाद प्रणाम यानी कि पिताजी को प्रणाम करना है। उसके बाद दोस्तों आपको डेट डालना है और कहाँ से लिख रहे हैं आप उसको डालना है। उसके बाद अत्र कुशलम तत्र कुशलम अस्तु मम विद्यालयम वेदगया याम एकम पर्यटन कार्य कार्यक्रमस्य आयोजनम आकर्षयति अहम अपि कार्यक्रमे सम्मिलित भवितुम् इच्छामि। अस्मिन् संबोधे भवताम् अनुमतिम् अपेक्षते, कृपया गम गमन्या अनुमति दिया दीयताम। उसके बाद भवदी पुत्र, अपना पुत्र देके यहाँ आपको अपना नाम डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ अपने डेट डाल देना आपको, या यहीं डेट डाल सकते हैं, ठीक। इस प्रकार आपको पत्र लिखना है, पाँच नंबर मिलेगा उसमें। उसके बाद देखिए ध्यान से देखना है दोस्तों, subjective कोई नहीं डाला है, हम subjective का आंसर निकालें, ठीक। चलिए उसके बाद आपको तीन नंबर में पूछेगा निम्नलिखित में किसी एक विषय पर सात वाक्यों में Sanskrit में अनुच्छेद। तो अनुच्छेद कहेगा दोस्तों, तो हम क्या किए हैं, भारतवर्ष पे निकाल दिए हैं, ठीक है ना। भारतवर्ष पे चलिए हम आपको दिखाते हैं आ, कैसे आपको अनुच्छेद लिखना है, ठीक। ध्यान से वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, ठीक ना। देख सकते हैं हम भारतवर्ष पे यहाँ निकाल दिए हैं इसका उत्तर। ध्यान से आप समझना है कि अस्माकं देशः भारतवर्षम अस्ति। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या कॉपी में लिख लीजिएगा। अस्य उत्तर्यास्यम दिशि हिमा हिमालयो नाम पर्वतराजः विराते दक्षिणे दिशि हिंद हिंद महासागर अस्य चरणों प्रक्षालयति। अस्माकं देशस्य राजधानी देहली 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 वर्तते। अस्माकं देश कृषि प्रधान ग्राम प्रधान च देशः अस्ति। अस्य देश देशस्य भाषा हिंदी अस्ति। अत्र अनेकाः नद्यः प्रवहन्ति। अत्र अनेकानि दर्शनीयानि स्थानानि सन्ति। दोस्तों इसको इतना लिख के आते हैं तो आपको पूरा नंबर मिलेगा। ठीक, अब देखिए नेक्स्ट आपको दिखाते हैं, ध्यान से आपको देखना है दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर पीडीएफ चाहिए तो व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइनिंग हो जाइएगा या गूगल पे सर्च कीजिएगा SK KNOWLEDGE CLASS, वहाँ से भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। उसके बाद आपको रहेगा Sanskrit में छह वाक्यों का अनुवाद करें। इनमें बहुत दिया है लेकिन दस गो दिया है, इसमें आपको छवे का छः गो का उत्तर देना है। चलिए हम एक तरफ से छः गो का उत्तर निकाल दिए हैं, यहाँ देख सकते हैं Sanskrit में अनुवाद है ना। अब देखिए पहला आपका प्रश्न है कि वह घर से आया, तो इसका हो जाएगा सह गृहम आगतः। ठीक, ध्यान से। उसके बाद दूसरा आपका रहेगा गीता गीत गाती है, वहाँ प्रश्न है, ठीक, हम उसका उत्तर यहाँ निकाले हैं तो उत्तर हो जाएगा गीता गीतम गीतम गयति। उसके बाद उसके बाद आपको रहेगा कि वे दोनों वे दोनों कल पटना जाएंगे, तो लिखना है त स्व त स्व पटनम गमिष्य, गमि, गमिष्यन्ति। उसके बाद देखिए आप रहेगा हमेशा सच बोलो, तो इसका आपको लिखना है सदा सत्यम वदतु। ठीक, उसके बाद कह रहा है कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, तो इसका उत्तर होगा कदापि मृषा ना वधु। उसके बाद छः नंबर में रहेगा अनुशासन से देश महान होता है, तो इसका उत्तर होगा अनुशासनेन देशः महा, महान भवति। छः गो का आपको लिख देना है, ठीक, फुल नंबर मिलेगा दोस्तों। उसके बाद देखिए यहाँ से आपको प्रश्न उत्तर शुरू हो जाएगा। ठीक, प्रश्न उत्तर शुरू हो जाएगा। पहला का उत-, सवाल कह रहा है, यह प्रश्न उत्तर है, किताब से रहता है सवाल कि कह रहा है इस, इस स्तुति पाठ के आधार पर ईश्वर की महिमा का वर्णन करे, तो इसका उत्तर हम आपको दिखा देते हैं, ध्यान से देखना है आपको, थोड़ा भी मिस कर देते हैं तो आप, आप भूल जाएंगे कहाँ का उत्तर कहाँ है। देखिए एक नंबर का यहाँ निकाल दिए, आप लोग कॉपी में लिख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। करा कि श्वेतास्वर, आ, श्वेताश्वतर उपनिषद से संकलित इस, इस स्तुति पाठ के इस श्लोक में उपनिषद के रचयिता ईश्वर को निर्गुण, निर्गुण बताते हुए कहते हैं कि एकमात्र वही सभी जीवों में वर्तमान है, सभी की आत्मा में स्थिर, स्थित है, सारे कार्य व्यापारों का नियंत्रण करता एकमात्र वही ईश्वर है जो साक्षी और चैतन्य रूप सबके हृदय में वास करता है। उसके बाद देखिए उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न भी दिखाते हैं आपको। दूसरा का हम उत्तर नहीं निकाले हैं, तीसरा का निकाल दिए कि लोभ के दुष्परिणाम का वर्णन करें। लोभ के दुष्परिणाम का वर्णन करें, तीसरा का उत्तर दिखा देते हैं आपको। ठीक, देखिए यहाँ है तीसरा का। तीसरा का उत्तर कह रहा है कि लोभ व्यक्ति का चरित्रिक पतन हो जाता है। लोभ राजनीति का हो, किसी ऊंचे पद का हो, अर्थ प्राप्ति का हो, वसना वसना के वेग का हो या किसी भी प्रकार के किसी के कुछ पाने की लालसा का हो, ठीक नहीं है। लोभ एक क्षणिक प्यास की तरह है जिसकी पूर्ति के लिए मनुष्य, जिसकी पूर्ति के लिए मनुष्य अनैतिक बन जाता है और गलत काम करने लगता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए, चौथा का भी उत्तर निकाल दिए हैं, चौथा दिखाते हैं प्रश्न पहले आपको, ठीक। आप लोग लिख लीजिएगा कॉपी में या एग्जाम में जाके वीडियो चला के छाप दीजिएगा। चौथा कह रहा है कि वेद किसे कहते हैं, वेद किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर देखिए, वेद किसे कहते हैं इसका उत्तर दिखाते हैं आपको, यहाँ है वेद किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर है वेद भारत धर्म प्रधान देश है, यहाँ की संस्कृति, प्राचीन सभ्यता आदि के विषय में विस्तृत अध्ययन यहाँ के धर्म ग्रंथों में मिलता है। भारत का सर्वोत्तम प्राचीन ग्रंथ वेद है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपका, वेद कितने प्रकार के होते हैं। चलिए हम प्रश्न भी आपको दिखा देते हैं, ध्यान से आपको लास्ट तक देखना है, एक भी स्टेप मिस करते हैं तो भूल जाएंगे आप। वेद कितने प्रकार के होते हैं वर्णन करें, है ना प्रश्न। चलिए इसका उत्तर दिखाते हैं आपको, इसका, इसका उत्तर हो जाएगा आपको यहाँ है, ध्यान से देखिए। वेद कितने प्रकार के होते हैं, तो वेद के चार प्रकार होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अर्थ अथर्ववेद। ठीक, उसके बाद देखिए इसका व्याख्या भी कर रहा था करने, तो वेदों के संकलनकर्ता महर्षि वेदव्यास जी को माना जाता है, जो कृष्ण द्वैपायन द्वैपायन के नाम से भी जाने जाते हैं। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद एवं सबसे बा सबसे बाद का वेद अथर्ववेद है। ठीक, देखिए व्याख्या भी हो गया दोस्तों। अब छठा नंबर प्रश्न देखते हैं। छठा नंबर प्रश्न का भी उत्तर निकालें हम, देख लीजिए छठा नंबर प्रश्न। छठा नंबर प्रश्न आपको कह रहा है वेदांग कितने हैं वर्णन करें। चलिए अब वेदांग को वर्णन करते हैं, तो इसका भी उत्तर दिखाते हैं आपको। वेदांग यहाँ देखिए दोस्तों, कह रहा है कि वेदांग हिंदू धर्म ग्रंथ है। वेदार्थ ज्ञान में सहायक शास्त्र को ही वेदांग कहा जाता है। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिषा, छंद और निरुक्त ये छह वेदांग है। ठीक, उत्तर इसका हो गया, पूरा लिख देना है। उसके बाद चलिए आठ नंबर प्रश्न का उत्तर निकाले हैं दोस्तों। आठ नंबर का प्रश्न पहले आपको दिखा देते हैं। देखिए आठ नंबर प्रश्न आप यहाँ देख लीजिए। आठ नंबर प्रश्न कह रहा है कि पंडित किसे कहते हैं, पंडित किसे कहते हैं। तो अब इसका उत्तर आपको दिखाते हैं। आठ नंबर का पंडित किसे कहते हैं, उत्तर है पंडित का अर्थ है विद्वान या अध्यापक से है, विशेषकर वह जो Sanskrit और हिंदू विधि, धर्म, संगीत या दर्शन शास्त्र में सक्षम हो। अपने मूल अर्थ में पंडित शब्द का तात्पर्य हमेशा उस हिंदू से लिया जाता है जिसे वेदों का कोई एक मुख्य भाग उसके उच्चारण और गायन के लय और ताल सहित कंठस्थ कर लिया हो। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न दिखाते हैं। नौ नंबर का हम निकाल दिए हैं दोस्तों। इसमें जो है ना किन्हीं पूरा सवाल का उत्तर नहीं देना है, यहाँ साफ साफ लिखा है आठ गो ही सवाल का उत्तर देना है ना, आठ प्रश्नों का उत्तर देना है। तो हम आठ गो का निकाल दिए हैं। नौ नंबर का है धैर्य क्या है, धैर्य क्या है उसका उत्तर निकाल दिए हैं, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ है धैर्य क्या है। धैर्य अंग्रेज धैर्य कठिन परिस्थितियों में व्यक्ति की सहनशीलता की आवश्यकता है जो उसके व्यवहार को क्रोध या खीझ जैसी नकारात्मक अभिवृत्तियों से बचाती है। दीर्घकालीन समस्याओं से घिरे होने के कारण व्यक्ति जो दबाव या तनाव अनुभव करने लगता है उसको सहन कर उस सहने की क्षमता भी धैर्य का धैर्य का एक उदाहरण है। ठीक दोस्तों, हम बता दिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन। अगर पीडीएफ डाउनलोड करना है तो गूगल पे सर्च कीजिएगा या, या व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइएगा, हम पीडीएफ भेज देंगे ताकि आप लोग वहाँ छाप सके एग्जाम में।